हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल gaur classes पर। gaur classes यानी मैथ्स भी एंड मस्ती भी। अब यहाँ पर जो एक्सरसाइज आज मैं करने जा रहा हूँ अकॉर्डिंग टू मी तो वो तो डिलीटेड है सीबीएसई के सिलेबस से, लेकिन बहुत से बच्चे परेशान हैं कि सर एक्सरसाइज 7.7 आपके स्कूल में कराई जा रही है। तो ठीक है, आपकी परेशानी है तो हम भी परेशान हैं, उसके लिए चिंता मत कीजिए, आपकी परेशानी बिल्कुल दूर करेंगे। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक्सरसाइज 7.7 के बारे में। और वैसे भी ये काम अब आगे आपके आए गए, जब आप सीयूटी का एग्ज़ाम देंगे या और कोई आगे कंपटीशन एग्ज़ाम देंगे तो काम तो ये आएगा ही। तो अब यहाँ पर जो पहले दो फार्मूले या स्पेशल इंटीग्रल के कुछ फार्मूले यहाँ पर लिखे हुए हैं, जो पहले दो फार्मूले हैं वो आपको ध्यान होगी, Partial fraction वाला जो टॉपिक हमने करा था ये उसमें हमने कर लिए थे। तो बात आती है जो बाकी के जो चार फार्मूले हैं उनको आपको याद करना है, और याद कैसे करना है थोड़ा सा इसको ढंग से समझ के याद करोगे तो बड़े आराम से याद हो जाएंगे। ठीक है, अब यहाँ पर जैसे ये पहले वाला जो फार्मूला है इसमें कहता है कि log x square one upon में root x square plus a square है। तो फार्मूला बड़ा सिंपल सा है, आपको यहाँ पर लॉग लिखना है, आगे एक्स लिखना है, और उसके बाद ये रूट के अंदर क्या है, रूट के अंदर जो क्वेश्चन है ना वही तो उठा के लिख देना है। यहाँ भी रूट के अंदर एक्स प्लस ए स्क्वायर था, यहाँ भी x square plus a square है, तो ये आपको एज इट इज उठा के लिख देना है। ठीक है, इसके वाला जो दूसरा फॉर्मेट बनेगा x square minus a square, कुछ चेंज नहीं करना, बिल्कुल ऐसे रहेगा, लॉग आएगा, एक्स आएगा, प्लस आएगा, और जो रूट है जो इस क्वेश्चन के अंदर है वही उठा के आपको लिख देना है। अब ये फार्मूला दिख रहा है आपको, बड़ा लंबा चौड़ा सा फार्मूले हैं दोनों फार्मूले, तो इनसे भी परेशान होने की जरूरत नहीं, इनको भी एक बार समझ लो, बड़े आराम से याद हो जाएंगे। दोनों फार्मूले एक जैसे, मतलब आप एक फार्मूला याद करोगे तो दूसरा भी याद हो जाएगा। तो यहाँ पर x square plus a square, ये x square minus a square, इन दोनों में डिफरेंस क्या है, इसमें दोनों न्यूमरेट डिनोमिनेटर में और यहाँ पर दोनों न्यूमरेटर में है। तो फार्मूला क्या है यहाँ पर एक्स बाई टू, दोनों के अंदर एक्स बाई टू है। उसके बाद आपको उठा के क्वेश्चन ही लिखना है, जो भी क्वेश्चन में दे रखा होगा वो लिखना है। फिर उसके बाद प्लस में यहाँ पर ए बाई टू स्क्वायर लिख लो या ए स्क्वायर बाई टू लिख लो। अब यहाँ पर ये ध्यान रखना है, ये प्लस में ए स्क्वायर बाई टू आएगा और ये माइनस में यहाँ पर, तो यहाँ minus a square by two आएगा। यहाँ गलती से प्लस साइन लगा रह गया है तो इधर माइनस कर लेना, minus a square by two. आपको याद कैसे रहेगा भाई, यहाँ देख लो ए स्क्वायर यहाँ प्लस में है तो यहाँ ए स्क्वायर बाई टू कर दो, यहाँ पर माइनस में है तो यहाँ minus a square by two कर दो। उसके बाद वाला पोर्शन क्या है, उसके बाद वाला पोर्शन यही है, लॉग एक्स प्लस ये यही है, लॉग एक्स प्लस ये, ठीक है, नीचे वाले में भी यही है सेम। तो ये बाद वाला पोर्शन तो ये बिल्कुल एज इट इज़ उठा के आपको लिखना है। एक दो बार समझ के आपने फार्मूला ही लिख लिया ना, ये तो बड़े आराम से याद हो जाएंगे, बस दिखने दिखने में लंबे हैं, ठीक है, नाम बड़े और दर्शन छोटे वाली बात है ये, ठीक है। फार्मूले दिखने में लंबे हैं लेकिन याद अब करोगे, समझ के याद करोगे जैसे मैंने बताया, तो बड़े आराम से याद हो जाएंगे। तो ये फार्मूले आपको याद करने के बाद फिर आपकी जो एक्सरसाइज है उस पर हम चलते हैं। एक्सरसाइज में जो क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन आपको दे रखा है भाई डी एक्स आपको निकालना है वन प्लस फोर एक्स का होल स्क्वायर। तो इसको आप क्या करो, इसको आप लिख लो इसको आपने लिखा है ऐसे डी एक्स अपॉन में, क्योंकि जो फार्मूले हमने पढ़े ना उसमें दोनों में स्क्वायर आता है, एक्स स्क्वायर ए स्क्वायर, तो आप इसको स्क्वायर में कन्वर्ट कर लो, वन को लिख लो ऐसे वन का स्क्वायर और फोर एक्स को लिख लो टू एक्स का होल स्क्वायर। अब जो फार्मूला होता है उसके अंदर यहाँ पर होता है a square plus x square होता है खाली, लेकिन यहाँ पर आ गया टू एक्स स्क्वायर। तो यहाँ पर एक तरीका तो ये होगा कि आप इसको सब्सटीट्यूट करो, इसको टी पुट करो, टी पुट करके टू एक्स को ख़त्म करो, फिर उसके बाद इंटीग्रेट करो। थोड़ा सा लंबा हो जाता है, मैं वैसे नहीं कराने वाला हूँ आपको, मैं डायरेक्ट ही बताने वाला हूँ। कैसे डायरेक्ट करेंगे समझो ध्यान से। ये यहाँ पर हम प्रॉपर्टी यूज़ करेंगे जो आपने सब्सटीट्यूशन में एक प्रॉपर्टी आपको बताई थी कि अगर x की जगह पर कोई लीनियर फंक्शन आ जाता है तो जो आंसर है उस आंसर में आपको बस इतना करना है कि जो वो लीनियर जो x का कोफिशिएंट होगा ना उससे आंसर को डिवाइड कर देना है। यहाँ पर x का कोफिशिएंट क्या है, टू है, तो जो भी आंसर आएगा उसको बस आपको टू से डिवाइड कर देना है। आंसर क्या आएगा, आंसर का जो फॉर्मेट है हमारे पास x square plus a square plus x square या x square plus a square, बात एक ही है। तो इसका आंसर क्या बनेगा, लॉग, उसके बाद क्या था लॉग के बाद x प्लस, फिर आपको क्वेश्चन लिखना है उठा के, क्वेश्चन क्या है ये है, सीधा ये लिख दो, इसको लिखने की जरूरत नहीं है, one plus four x square plus c. अब यहाँ पर x की जगह क्या था, टू एक्स है, तो कोफिशिएंट x का टू है तो टू से इसको डिवाइड कर दो। अब थोड़े स्टैंडर्ड तरीके से लिख दो जरा आंसर को, वन बाई टू पहले लिख दो ऐसे, log x plus one plus four x square plus c, ये बन गया हमारा आंसर। ठीक है, ऐसे ही आपके पास ये है, यहाँ पर x square minus a square वाला फॉर्मेट बन गया, तो उसमें भी आपको ऐसे ही करना है। आपने लिखा इधर से d x, nine x square को लिख लो थ्री एक्स का स्क्वायर माइनस फोर का स्क्वायर। अब आपको यहाँ फार्मूला लगा देना x square minus a square वाला। अब इस फार्मूले के अंदर क्या होता है, x square minus a square, formula तो वैसे ही रहेगा जैसे ये लगाया था। एक्स का कोफिशिएंट यहाँ पर थ्री है तो जो आंसर आएगा क्या करना है, थ्री से डिवाइड कर देना है। लॉग एक्स की जगह लिखेंगे थ्री एक्स, तो यहाँ पर एक्स की जगह टू एक्स लिखना था, ठीक है, जहाँ जहाँ एक्स आएगा उसकी जगह टू एक्स लिखना है। तो यहाँ पर आ गया लॉग थ्री एक्स प्लस में, फिर जो क्वेश्चन है वो उठा के लिख दो। क्वेश्चन क्या था हमारा, nine x square minus sixteen plus में सी डिवाइडेड बाय क्या करना है, थ्री से डिवाइड कर देना है। थ्री को ऊपर ले जाओ, मतलब थ्री को ऐसे बाहर ले जाओ, ये बन गया आपका आंसर।
ठीक है, बस इस तरीके से आपको बस फॉर्मेट समझना है, फॉर्मेट समझ के आपको अपना आंसर दे देना है। अब नेक्स्ट में कहता है कि four x square minus nine है। अब यहाँ पर दोनों टर्म जो है रूट के ऊपर आ, मतलब न्यूमरेटर में आ गई है, डिनोमिनेटर में थी पहले पिछले दोनों में, अब न्यूमरेटर में आ गई है। तो अब इसमें स्टार्ट आपको वैसे ही करना है। ये बन गया आपके पास टू एक्स का होल स्क्वायर माइनस नाइन को लिख लो आप थ्री का स्क्वायर। अब ये फार्मूला बन गया x square minus a square का। तो जहाँ जहाँ एक्स है वहाँ पर टू एक्स कर देना और जब फाइनल आंसर आएगा उसको टू से डिवाइड कर देना। तो अब इसके फार्मूले में क्या था हमारे पास, एक्स बाई टू, एक्स की जगह यहाँ पर टू एक्स है तो टू एक्स बाई टू। उसके बाद क्वेश्चन को लिखना है, क्वेश्चन ये है हमारे पास। अब ए यहाँ पर माइनस में है तो आपको लिखना है minus a square by two, फिर लॉग एक्स की जगह टू एक्स प्लस, फिर क्वेश्चन उठा के लिखो प्लस में सी, और इस पूरे को डिवाइड करना है किससे, एक्स का कोफिशिएंट है टू, तो इस पूरे को डिवाइड करने के बजाय मैं इसको ऐसे बाहर दिखा देता हूँ वन बाई टू, सी को करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ टू से टू कैंसिल हो गया, आंसर आ गया one by two x four x square minus nine minus nine by four nine by two log two x plus four x square minus nine plus में सी। अब ये ब्रैकेट को अंदर मल्टीप्लाई करो या मत करो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। आंसर में मल्टीप्लाई कर रखा है one by two x four x square minus nine minus nine by four हो जाएगा, टू को टू से मल्टीप्लाई करोगे लॉग टू एक्स प्लस में four x square minus nine. ठीक है, अब सेम इसी तरीके से आप यहाँ पर कर दो। अब यहाँ पर जब आप करोगे तो एटी वन को हम लिख लेंगे नाइन एक्स का होल स्क्वायर और ट्वेंटी फाइव को लिख लो फाइव का स्क्वायर। अब जो नाइन एक्स स्क्वायर है यहाँ पर एक्स की जगह नाइन एक्स आ जाएगा, तो बिल्कुल यही वाला फॉर्मेट आपको रखना है, x by two, x by two की जगह नाइन एक्स बाई टू। ठीक है, उठा के क्वेश्चन लिखो। अब यहाँ पर ए प्लस में है तो a square by two log x plus root के अंदर क्वेश्चन लिखो और इसको पूरे को डिवाइड कर देना है किससे, नाइन से। तो यहाँ वन बाई नाइन आ जाएगा। जब आप इसको मल्टीप्लाई करोगे नाइन से nine cancel, x by two eighty one x square plus twenty five, nine को यहाँ मल्टीप्लाई करोगे एटीन आ जाएगा, ट्वेंटी फाइव अपॉन एटीन, और इधर आ गया आपके पास log nine x plus eighty one x square plus में ट्वेंटी फाइव प्लस में सी। ये हमारा तो थर्ड का फर्स्ट पार्ट देखते हैं। इसमें दिया आपको एक्स स्क्वायर अपॉन में एक्स स्क्वायर प्लस सिक्स। अब ऊपर भी एक्स स्क्वायर है, नीचे एक्स स्क्वायर प्लस सिक्स है, तो इसमें ऊपर जब तक कांस्टेंट नहीं होगा ना तब तक आप वो वाले फार्मूले नहीं लगा सकते हो, उनमें कांस्टेंट ऊपर होना ज़रूरी है। अब ये सब कांस्टेंट हम कैसे बनाएंगे, तो यहाँ पर जो डिनोमिनेटर है उसके हिसाब से आप प्रोसीड करो। यहाँ पर है एक्स स्क्वायर प्लस सिक्स, तो यहाँ ऊपर लिखो आप एक्स स्क्वायर प्लस सिक्स और इसको बैलेंस करने के लिए लिख दो माइनस सिक्स, डिवाइड में हमारे पास यही रहेगा। अब यहाँ पर इसको सेपरेट कर दो। आपने क्या करा, एक्स स्क्वायर प्लस सिक्स के साथ इसको आपने अलग कर दिया, ठीक है, इसको हम अलग कर देंगे, और जो माइनस सिक्स आ रहा है इसको हम अलग कर देंगे, और दोनों को अलग अलग इंटीग्रेट भी करेंगे। अब इसको जब आप सिंप्लीफाई करोगे, ये एक्स स्क्वायर प्लस सिक्स है, ये भी एक्स स्क्वायर प्लस सिक्स है, यहाँ पर पावर हाफ है, ऊपर पावर वन है, तो इनको अगर हम सिंप्लीफाई करेंगे तो ऊपर रह जाएगा आपके पास एक्स स्क्वायर प्लस सिक्स। यहाँ से माइनस सिक्स आप कॉमन निकाल दो, ये आ गया one upon x square plus six, और सिक्स को आप ऐसे लिख देंगे रूट सिक्स का स्क्वायर। तो यहाँ तो डायरेक्ट इंटीग्रेशन बन गया, कौन से वाला इंटीग्रेशन बनेगा, एक्स स्क्वायर प्लस में सिक्स, सिक्स को आप यहाँ पर वैसे लिख लेना, इसको आप लिख लेंगे ऐसे एक्स स्क्वायर प्लस में रूट सिक्स इसका स्क्वायर, और ये बन गया minus six one upon x square root six का स्क्वायर। तो यहाँ पर आपको फार्मूला लगाना है जो न्यूमरेटर में दिया होता है, यहाँ पर जो फार्मूला लगाना है वो डिनोमिनेटर में दिया होता है, दोनों फार्मूले एक जैसे सही हैं। तो यहाँ पर आपके पास आएगा एक्स बाई टू पहले, फिर उसके बाद ये क्वेश्चन ऐसे का ऐसे ही, तो आप इसमें आप सीधा ऐसे लिखो, ठीक है, प्लस में ए स्क्वायर बाई टू, तो रूट सिक्स का स्क्वायर बाई टू, फिर लॉग, उसके बाद एक्स प्लस में ये क्वेश्चन, क्वेश्चन क्या था, एक्स स्क्वायर प्लस में सिक्स। अब इसको लिखेंगे तो माइनस सिक्स, इसमें सिर्फ क्या आता है, सिर्फ ये वाला पोर्शन आएगा, तो ये क्या बनेगा, log x plus x square plus six plus में सी, ये आपका आंसर आ जाएगा। यहाँ से रूट सिक्स का स्क्वायर करेंगे सिक्स आ जाएगा, सिक्स को इससे काट देंगे टू से थ्री बनेगा, तो फाइनल आंसर बना हमारे पास x by two x square plus six plus three log x plus x square plus six minus six log x plus x square plus six. यहाँ से कॉमन वोमन आप देखो, यहाँ वाली ये वाली जो टर्म है ये दोनों सॉल्व हो सकती हैं। ये थ्री है यहाँ पर, लॉग ये सारा सेम है, ये माइनस सिक्स है, तो इसको आप थोड़ा सा सिंप्लीफाई भी कर दो, तो ये बना आपके पास एक्स बाई टू। जो लाइक टर्म्स आएंगे तो सिंप्लीफाई कर देना, तो प्लस थ्री माइनस सिक्स यानी minus three log और x प्लस ये सारा पोर्शन तो सेम है ही, ये हमारे पास आंसर बनेगा। ठीक है, one by two x, x square plus six minus three log x plus x square plus six. अब बिल्कुल सेम इसी पैटर्न पर आप ये वाला क्वेश्चन करेंगे। ठीक है, इसमें क्या करना है, यहाँ पर प्लस थ्री ऑलरेडी दिया हुआ है, तो हम इसको कैसे लिख लेते हैं, हम इसको ऐसे लिखते हैं x square minus twenty five plus twenty eight. हमें क्या करना है, हमें यहाँ पर प्लस थ्री था तो प्लस थ्री बनाना है, तो प्लस थ्री को हमने ऐसे लिख लिया minus twenty five plus twenty eight. बाद का जो काम है वो सेम हम पिछले क्वेश्चन की तरह करेंगे जैसे हमने ये करा अभी। इसको सेपरेट कर दो और इधर से इसको सेपरेट कर दो। इसको इंटीग्रेट करेंगे तो ये रूट के अंदर आ जाएगा ऐसे, और पहले इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो इसमें ट्वेंटी एट बाहर आ जाएगा, ये आ जाएगा one upon x square minus twenty five. अब इसको आप स्टैंडर्ड फॉर्मेट में लिखोगे तो ये बनेगा एक्स स्क्वायर माइनस फाइव का स्क्वायर, ये twenty eight into one upon x square minus twenty five, twenty five की जगह आप लिखो फाइव का स्क्वायर। अब इसको इंटीग्रेट करते हैं। इसको इंटीग्रेट करने के लिए फार्मूला वही रहेगा, बस यहाँ पर प्लस वाला था, यहाँ माइनस वाला लगेगा। तो उसमें क्या होता है चेंज, एक्स बाई टू, और ये तो सेम रहता है, x square minus twenty five ही कर दें सीधा। ठीक है, उसके बाद आता है माइनस ए स्क्वायर, क्योंकि यहाँ ए माइनस में, तो minus a square by two, मतलब ए स्क्वायर करेंगे twenty five by two log x plus में रूट के अंदर जो टर्म है वही लिख देनी है उठा के, और प्लस में ट्वेंटी एट, और इसका आ जाएगा आपके पास log x plus x square minus twenty five. यहाँ पर minus twenty five by two है और यहाँ पर ट्वेंटी एट है, इन दोनों को सिंप्लीफाई करोगे तो ट्वेंटी एट टू ज़ा फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी सिक्स में से ट्वेंटी फाइव माइनस कर दो तो six minus five one, five minus two three, thirty one upon में two log x plus x square minus twenty five plus c, ये आपका आंसर आ जाएगा इसमें one by two x square minus twenty five, thirty one by two log x plus x square minus twenty five. उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्थ।
फोर्थ क्वेश्चन का जो फर्स्ट पार्ट है उसमें कहता है कि इंटीग्रेट करना है आपको एक्स स्क्वायर अपॉन एक्स की पावर सिक्स प्लस ए की पावर सिक्स। अब यहाँ पर जो ये एक्स की पावर सिक्स आ रहा है इसको आप क्या करो, क्योंकि हमें स्क्वायर में तो लिखना ही लिखना है, तो इसको आप लिखना पड़ेगा ऐसे एक्स की पावर थ्री इसका स्क्वायर, और इसको भी ऐसे लिख लो ए की पावर थ्री इसका स्क्वायर। अब यहाँ पर जो ये x की पावर थ्री आ रहा है, अगर इसका डेरिवेटिव आपको ध्यान हो, x की पावर थ्री का डेरिवेटिव करेंगे तो थ्री एक्स स्क्वायर आएगा, और उसमें से जो एक्स स्क्वायर है वो आपको न्यूमरेटर में दिया ही हुआ है, तो आप इसमें सब्सटीट्यूट करके पहले इसको ख़त्म कर लो ताकि ऊपर जो है ना आपके पास कांस्टेंट टर्म आ जाए, आप डायरेक्ट फार्मूला अप्लाई कर सको। तो आपने यहाँ पर पुट कर दिया एक्स क्यूब को टी, तो ये बना three x square d x equals to d t, यानी एक्स स्क्वायर डी एक्स की वैल्यू आ गई डी टी अपॉन में थ्री। तो ये थ्री आएगा ना, थ्री को तो बाहर ही लिख लो इंटीग्रल के, ऊपर से सब खत्म, डी टी बचा खाली, नीचे आ गया आपके पास x square sorry t square, t square plus में ए क्यूब का स्क्वायर, इसको कुछ नहीं करना, ठीक है, ये टी में आ गया। अब यहाँ पर जो x square plus a square वाला फार्मूला है वो लगा दो, तो ये क्या आएगा one by three log x की जगह यहाँ पर टी लिखेंगे प्लस ये क्वेश्चन लिख देंगे टी स्क्वायर ए की पावर सिक्स प्लस में सी। अब जहाँ जहाँ टी है वहाँ पर ये वैल्यू पुट कर दो, तो टी की जगह आ गया एक्स क्यूब, यहाँ पर आप करोगे एक्स की पावर सिक्स प्लस ए की पावर सिक्स प्लस में सी, ये आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, one by three log x cube plus x की पावर सिक्स ए की पावर सिक्स। अब इसका जो सेकंड पार्ट है उसमें आपको दिया हुआ है रूट एक्स और नीचे दिया हुआ है x cube minus a cube का सेकंड पार्ट है, ऊपर दिया हुआ है आपको रूट एक्स और नीचे है हमारे पास x cube minus x cube minus a cube. अब यहाँ पर अगर इसको स्क्वायर में लिखते हैं, एक्स क्यूब को अगर स्क्वायर में लिखना चाहेंगे तो कैसे लिखा जाएगा, इसको लिखेंगे हम x की पावर थ्री बाई टू और फिर इसका स्क्वायर। इसको भी हम ऐसे लिख लेते हैं ए की पावर थ्री बाई टू और फिर इसका स्क्वायर। अब ये जो x की पावर थ्री बाई टू आ रहा है, अगर आप इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं तो उसमें रूट एक्स आ जाएगा। ठीक है, अब इसको पुट करो आप, x की पावर थ्री बाई टू को हमने टी पुट करा तो थ्री बाई टू आगे आएगा, x की पावर एक कम हो जाएगी, d x equals to d t. तो x की पावर हाफ का मतलब रूट एक्स ही होता है, तो ये रूट एक्स डी एक्स की वैल्यू क्या बन गई, टू अपॉन में थ्री डी टी। तो ये जो रूट एक्स डी एक्स है ये खत्म हो गया, उसकी जगह टू बाई थ्री आ रहा है, two by three constant term है उसको तो बाहर लिख देना। यहाँ पर आ गया डी टी और इधर आ गया हमारे पास टी का स्क्वायर माइनस ए की पावर थ्री बाई टू का होल स्क्वायर। अब यहाँ पर x square minus a square वाला फार्मूला लग जाएगा, तो यहाँ आ गया टू बाई थ्री, फिर लॉग टी प्लस में जो क्वेश्चन है वही लिखो उठा के, टी स्क्वायर माइनस ये ए स्क्वायर ही बनेगा और ए क्यूब। अब यहाँ पर आप वैल्यू पुट कर दो, टी की जगह एक्स की पावर थ्री बाई टू, यहाँ पर टी स्क्वायर करोगे तो आपके पास यही आएगा, एक्स की पावर थ्री आ जाएगा माइनस ए की पावर थ्री प्लस में सी। तो आंसर चेक कर लेते हैं, टू बाई थ्री आ गया, लॉग एक्स की power three by two x cube minus a cube plus में सी। अब उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव। फिफ्थ क्वेश्चन में आपको दिया हुआ है लॉग एक्स, फिर नीचे एक्स, लॉग एक्स दिया हुआ है, फिर नीचे आपको दिया हुआ है एक्स और रूट के अंदर है लॉग एक्स की power four minus one, log x की पावर फोर माइनस वन। तो आप इसमें क्या करो, एक तो लॉग एक्स का डेरिवेटिव होता है वन बाई एक्स, तो वन बाई एक्स आपको यहाँ दे रखा है, तो पहले तो आप इसको टी पुट करो, लॉग एक्स को टी पुट करा तो ये आ गया one by x d x equals to d t. तो डी एक्स की वैल्यू आ गई आपके पास एक्स इंटू में डी टी। तो लॉग एक्स को हमने टी पुट किया था, टी आ गया, डी एक्स की जगह एक्स डी टी हो गया, नीचे यहाँ पर एक्स है और यहाँ पर हमने इसको टी माना तो टी की पावर फोर माइनस वन, इस एक्स से एक्स कैंसिल। अब यहाँ पर ये टी आ गया और जो टी की पावर फोर है इसको लिख लेते हैं टी का स्क्वायर का होल स्क्वायर। अब ये क्वेश्चन बन गया। अब क्वेश्चन में अभी भी ऊपर कांस्टेंट नहीं आया है, ठीक है, परीक्षा ले रहा हमारी ये, तो ऊपर हमारे पास कांस्टेंट नहीं आया, तो इस पर एक बार आपको और सब्सटीट्यूशन करना पड़ेगा। अब आप यहाँ पर पुट कर लो टी स्क्वायर को, टी स्क्वायर को मान लेते हैं हम z, तो ये आ गया two t d t equals to में डी जेड। तो यहाँ से टी डी टी की वैल्यू निकाल देंगे, ये आ जाएगी डी जेड बाई टू। तो ये बाई टू है, इसको बाहर लिखो, ऊपर रह गया आपके पास डी डी जेड, नीचे आ गया आपके पास रूट के अंदर जेड स्क्वायर माइनस वन। अब यहाँ पर x square minus a square वाला फॉर्मेट लगा दो, वन को वन का स्क्वायर हम लिख ही सकते हैं, तो ये बन जाएगा आपके पास one by two log z plus, question लिखो, क्वेश्चन क्या था, z स्क्वायर माइनस वन। अब आप z को करो t में कन्वर्ट, पहले तो z की वैल्यू क्या है, टी स्क्वायर, तो यहाँ पर टी स्क्वायर लिखो, इधर t की पावर फोर आ जाएगा। और t क्या था हमारा, t था log x, तो इधर आएगा log x का होल स्क्वायर प्लस में log x की पावर फोर माइनस वन प्लस में c। ये हमारा आंसर बनेगा one by two log log x का स्क्वायर प्लस log x की power four minus one plus c. अब इसका जो सेकंड पार्ट है, इसके सेकंड पार्ट में कहता है e की पावर x और रूट के अंदर है e की power two x plus one. इसी का जो सेकंड पार्ट है e की पावर टू एक्स और नीचे रूट के अंदर e की पावर x है खाली, ऊपर e की पावर x और रूट के अंदर है e की पावर टू एक्स प्लस में वन। अब जो e की पावर टू एक्स प्लस वन है इसको आप ऐसे लिख लो e की पावर x फिर इसका कर दो स्क्वायर। अब यहाँ पर आप पुट करो e की पावर x को t, क्योंकि इसका डेरिवेटिव ऊपर है हमारे पास, इसका डेरिवेटिव यही रहता है। सबसे बढ़िया फंक्शन है ना, डेरिवेटिव ना इंटीग्रेशन किसी में परेशान नहीं करता, सेम ही रहता है। तो e की पावर x dx खत्म हो गया, ये आ गया dt और नीचे आ गया आपके पास t का स्क्वायर प्लस वन। वन को भी ऐसे लिख लेते हैं, फार्मूला लगा दो log t plus t square plus one plus c। t की जगह वैल्यू डालो, t हमने लिया था e की पावर x प्लस e की पावर टू एक्स बन जाएगा प्लस वन प्लस में c। तो ये आ जाएगा हमारे पास फिफ्थ का सेकंड पार्ट। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स पे चलते हैं। सिक्स क्वेश्चन में फर्स्ट पार्ट में आपको दिया हुआ है इसने x इंटू में x की पावर फोर माइनस वन। तो यहाँ पर भी जो x की पावर फोर है उसको आप लिख लो ऐसे एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर माइनस वन। अभी जो एक्स स्क्वायर है इसको पुट करो आप t, तो ये बन गया two x d x equals to d t. तो x डी एक्स की वैल्यू बन जाएगी डी टी अपॉन में टू।
तो ये वाला x और ये dx दोनों ख़त्म, dt बाई टू, ये जो बाई टू आ रहा है इसको बाहर लिखो, इसको आपने t मान लिया था तो t स्क्वायर माइनस वन और यहाँ रह गया dt। अब यहाँ पर x square minus a square का फार्मूला लगा दो, जिसमें न्यूमरेटर में होता है वो वाला लगाना है, ठीक है, ये वाला मत लगा देना। तो इसमें क्या आ जाएगा वन बाई टू, पहले आता है एक्स बाई टू की जगह टी बाई टू लिखेंगे, फिर ये क्वेश्चन उतार देते हैं, उसके बाद फिर minus a square by two होता है, वन का स्क्वायर करेंगे वन ही आएगा, फिर लॉग, फिर टी प्लस में, फिर क्वेश्चन उतार देना है प्लस में सी। अब जहाँ जहाँ टी था वहाँ पर एक्स स्क्वायर डाल दो और इसको मल्टीप्लाई भी कर देते हैं, तो ये बनेगा एक्स स्क्वायर अपॉन में फोर, ये एक्स की पावर फोर माइनस वन, इसको यहाँ मल्टीप्लाई करोगे one by four log x square plus x की पावर फोर माइनस वन प्लस में सी। ये बना हमारे पास सिक्स पार्ट का answer, one by four x square x की power four minus one by four log x square plus this, ठीक है। और इसका सेकंड पार्ट है सिक्स का, इसमें आपको दिया हुआ है log x का स्क्वायर प्लस में नाइन डिवाइडेड बाय x। अब इसके अंदर क्या करना चाहिए आपको, इसमें log x को t पुट कर दो, क्योंकि उसका डेरिवेटिव वन बाई एक्स होता है, तो x देखो डिनोमिनेटर में दिया ही हुआ है, तो ये आ गया one by x d x equals to d t, तो डी एक्स की वैल्यू बन गई यहाँ से x इंटू में डी टी, तो ये हमने टी माना, ठीक है, नाइन और डी एक्स की जगह आ गया x d t divided by x, इस x से x कैंसिल कर दो, ये बन गया हमारे पास टी स्क्वायर प्लस में नाइन को लिख दो आप थ्री का स्क्वायर। अब ये x square plus a square वाला बन गया, तो x की जगह यहाँ पर लिखेंगे हम टी बाई टू, उसके बाद लिखेंगे क्वेश्चन, फिर उसके बाद क्या आता है प्लस में a square by two, three का स्क्वायर करेंगे नाइन बाई टू, फिर उसके बाद log t plus question plus में टी सी। अब जहाँ जहाँ टी है वहाँ पर log x डाल दो, तो ये बनेगा log x by two, इधर आ जाएगा log x का square plus nine, nine by two log of log x plus log x का स्क्वायर प्लस नाइन, प्लस में सी। तो ये बना आपके पास सिक्स पार्ट का आंसर। अब क्वेश्चन नंबर सेवन से लेकर ट्वेल्व तक जो क्वेश्चन है, यहाँ पर स्पेशल इंटीग्रल तो चल ही रहा था, लेकिन इसके स्पेशल के अंदर भी कुछ और स्पेशल भी है।
One by
तो वो स्पेशल क्या है, किस टाइप के क्वेश्चंस आपको यहाँ पर करने हैं। देखिए यहाँ पर आपके पास एक टाइप तो ये होगी, ठीक है, एक टाइप हमारे पास ये है जिसमें हमें इस तरह के क्वेश्चंस मिलेंगे। या तो इक्वेशन में ऐसा होगा वन अपॉन में नीचे क्वाड्रेटिक इक्वेशन होगी, यहाँ पर क्वाड्रेटिक इक्वेशन उस टाइप की होंगी जिसके फैक्टर नहीं हो सकते। अगर फैक्टर हो सकते होंगे तो फिर वो Partial fraction से आप कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको ऐसा मिलेगा कि जहाँ पर आप फैक्टर नहीं कर सकते हो, यानी यहाँ पर हमें completing the square method use करना है। अब यहाँ पर भी सेम सिचुएशन है, बस यहाँ पर रूट नहीं है, यहाँ पर रूट लगा हुआ है, बाकी दोनों चीज़ें एक जैसी हैं। और इसके अंदर न्यूमरेटर के अंदर जो टर्म है वो रूट के अंदर है। न्यूमरेटर के अंदर रूट बिना रूट के क्यों नहीं है, क्योंकि बिना रूट के होगा तो सीधा आप जो पावर फार्मूला लगाकर उसको सॉल्व कर दोगे, लेकिन यहाँ पर रूट के अंदर है तो यहाँ पर भी आपको जैसा काम हमें यहाँ करना है वैसे ही हमें यहाँ करना है और वैसे ही हमें यहाँ करना है। करना क्या है, completing the square method use करना है, उससे इक्वेशन को इस तरह से एडजस्ट करना है कि आपके पास जो इसका पैटर्न होता है x square plus a square या x square minus a square, उन दोनों में से कोई एक पैटर्न आपका बन जाए। अगर डिनोमिनेटर में है तो डिनोमिनेटर में बनेगा, अगर न्यूमरेटर में है तो उसमें बनेगा। दूसरी जो टाइप होगी हमारे पास इसमें, इस, इस टाइप में डिनोमिनेटर तो वैसे ही है जैसे यहाँ पर है, और ठीक है यहाँ पर भी न्यूमरेटर में यही टर्म रूट के अंदर है, बस फर्क क्या आ गया यहाँ पर, यहाँ पर आपके पास न्यूमरेटर के अंदर एक टर्म ऐसी होगी जो कि लीनियर इक्वेशन होगी, यानी x की टर्म्स यहाँ पर ज़रूर होगी। यहाँ पर देखो कांस्टेंट है, ये वन है, यहाँ पर भी वन है, तो यहाँ पर कांस्टेंट है, लेकिन यहाँ पर एक लीनियर इक्वेशन होगी और यहाँ पर एक लीनियर इक्वेशन साथ में मल्टीप्लाई हो रही होगी। तो अब ये वाले में तो हमें क्या करना है, इसमें तो हमें completing the square method use करके, completing the square method use करना है और इसको यूज़ करके हमें इक्वेशन को फिर सॉल्व करना है। वो कैसे हम करेंगे कंप्लीटिंग द स्क्वायर, वो मैं क्वेश्चन में डिस्कस करूंगा। यहाँ पर थ्योरेटिकली करने की ज़रूरत है नहीं, खाम खाम कंफ्यूजन क्रिएट होगा। क्वेश्चंस के अंदर करेंगे बड़े आराम से समझ में आ जाएगा, बड़े अलग तरीके से समझाने वाला हूँ तो बड़े आराम से आप बना लोगे। उसके बाद जो ये वाला पार्ट होता है, इसमें आपको कैसे स्टार्ट करना होगा, इसमें आपको पुट करना होगा। ये जो न्यूमरेटर है ना, ये जो पी एक्स प्लस क्यू है यहाँ पर तीनों के अंदर, तीनों में सेम इस तरीके से स्टार्ट करना है। आपको इस पी एक्स प्लस क्यू को पुट करना होगा ए इंटू में d by d x of denominator. Denominator में सिर्फ आपको ये लिखना है बस a x square plus b x plus c. अगर ये रूट के अंदर है तो रूट नहीं लेना है आपको, सिर्फ यही लिखना है। मतलब चाहे ये वाला केस हो, चाहे ये वाला केस हो, या फिर ये वाला केस हो, सभी के अंदर आपको बस ये लिखना है और प्लस में बी करना है।
ये करने के बाद यहाँ से हम ए की और बी की वैल्यू फाइंड करेंगे। उन ए और बी की वैल्यू को यहाँ पर रखने के बाद फिर आप इसको इजीली इंटीग्रेट कर पाएंगे। ठीक है, अब कैसे करेंगे इसको भी हम एप्लीकेशन जब हम करेंगे क्वेश्चंस में तब आपको ज़्यादा अच्छे तरीके से चीज़ें क्लियर होंगी। अब यहाँ जो क्वेश्चन है वो क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन्थ। अब यहाँ पर आपको बनाना है completing the square method use करना है। अब कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड जब हम यूज़ करते हैं तो उसके अंदर जो ट्रेडिशनल मेथड होता है, अगर हम उसमें जाएँ तो आपको करना क्या होता है, सबसे पहले तो आपको जो एक्स स्क्वायर वाली टर्म है उसको आपको पॉजिटिव करना चाहिए। पॉजिटिव चलो कर लेते हैं, तो इसमें से माइनस आप कॉमन निकाल दो, माइनस आ गया बाहर, तो एक्स स्क्वायर पॉजिटिव हो गया, ये वाली टर्म भी पॉजिटिव हो गई, यानी सबके साइन हमने चेंज कर दिए। अब कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड क्या कहता है कि जो बीच वाली टर्म है उसका हाफ करो, फिर जो हाफ करने के बाद स्क्वायर आएगा उसके स्क्वायर को आप प्लस माइनस करो एक बार, फिर उसके अंदर सी वाली जो टर्म है उसको ऐड करो। लेकिन हम इस तरीके से नहीं करेंगे, हम थोड़ा दूसरी अप्रोच के साथ करेंगे। हम क्या करेंगे, यहाँ पर सीधा हम बनाने की कोशिश करेंगे। एक बार आप ढंग से समझ गए तो बड़े इजीली आप बना लोगे। आपको क्या करना है, ये जो दो टर्म है ना, x square plus eight x, इसके ऊपर फोकस करना है। ये जो माइनस फाइव है इसको हम बाद में देखेंगे, इसका निपटारा बाद में करेंगे। पहले इन दोनों को सुलट लेते हैं, इन दोनों से पहले हम डील कर लेते हैं कि इनको कैसे हैंडल करना है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर कंप्लीटिंग द स्क्वायर मतलब आपको ऐसे स्क्वायर में यहाँ पर कुछ टर्म्स लिखनी है, और वो टर्म्स ऐसी होनी चाहिए कि उसका एक का जब स्क्वायर करोगे तो ये वाली टर्म आ जाएगी, और जब टू ए बी का फार्मूला लगाओगे तो ये वाली टर्म आ जाएगी। तो पहली वाली टर्म है, इसका तो आप कर दो यहाँ पर स्क्वायर रूट, एक्स आ गया, यहाँ पर प्लस का साइन है तो प्लस लगाओ, माइनस का साइन है तो माइनस लगाओ। अब यहाँ पर आपको एक टर्म अपने आप सोच के लिखनी है। क्या लिखनी है आपको कि इसको, इसको और इसको, यानी टू को, एक्स को और यहाँ पर कुछ मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास ये वाली टर्म बननी चाहिए। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन में तो बड़ा आसान है कि भाई अगर आप यहाँ पर फोर लिख देते हो तो बन जाएगा एट एक्स, तो यानी यहाँ पर आना चाहिए आपके पास फोर। तो ये टर्म क्या बनी यहाँ पर, एक्स प्लस फोर का स्क्वायर। अब उसके बाद क्या करना है कि जब आप इसमें फार्मूला लगाओगे तो ए का स्क्वायर लगा दिया आपने, ये आ गया, बी का स्क्वायर लगा दिया आपने तो वो आएगा सिक्सटीन। लेकिन यहाँ पर सिक्सटीन तो हमने लिया ही नहीं है ना, अभी हमने तो सिर्फ ये लिखा है। तो इसके हिसाब से क्या आ रहा है, एक्स स्क्वायर आ रहा है, फिर एट एक्स आ रहा है, फिर सिक्सटीन आ रहा है, लेकिन हमें सिक्सटीन नहीं चाहिए, हमें माइनस फाइव चाहिए। तो वो जो सिक्सटीन आता है उसको बैलेंस करने के लिए आप क्या करो, माइनस सिक्सटीन कर दो, जो भी यहाँ पर टर्म आएगी उसका स्क्वायर करके यहाँ पर लिख दो, और फिर ये माइनस फाइव। तो अब ये आपके पास क्या बनेगा, ये बन गया एक्स प्लस फोर का स्क्वायर, सिक्सटीन और माइनस फाइव ट्वेंटी वन हो गए। ट्वेंटी वन को आप ऐसे लिख लेंगे रूट ट्वेंटी वन का स्क्वायर।
तो ये बन गया आपका परफेक्ट स्क्वायर, ठीक है। कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड में ये वाला पार्ट परफेक्ट स्क्वायर में बन गया, और ये जो पूरा हमारे पास पार्ट है ये बन गया x square minus a square वाली आइडेंटिटी है। अगर ये माइनस साइन है, इस माइनस को आप अंदर ले जाओगे तो आइडेंटिटी उल्टी हो जाएगी, ये आपके पास पहले आ जाएगा और x प्लस फोर बाद में आ जाएगा। तो यहाँ पर आने के बाद ये आपके पास फॉर्मेट बन गया a square minus x square का, ठीक है। जो स्पेशल इंटीग्रल हमने Partial fraction में भी यूज़ करे थे आपके बुक में, यहाँ पर ये भी दे रखे हैं एक दो क्वेश्चन, तो इसमें रूट नहीं है, इसमें रूट नहीं है, ठीक है। तो इसमें आप a square minus x square, इसका जो फार्मूला था हमारे पास, इसका फार्मूला क्या था उसका अगर आपको ध्यान हो तो वन upon a square minus x square का जब हम फार्मूला लगाते हैं तो इसका इंटीग्रेशन बनता है वन अपॉन में two a log a plus x और ए माइनस एक्स प्लस में सी। तो यही आप यहाँ पर लगा देंगे, वन अपॉन टू, ए की जगह रूट ट्वेंटी वन है, यहाँ पर आ जाएगा log root twenty one plus x plus four और नीचे आ जाएगा रूट ट्वेंटी वन, और जब माइनस करेंगे तो एक्स भी माइनस हो जाएगा, फोर भी माइनस हो जाएगा, प्लस में सी, ये आपका आंसर आ जाएगा। उसके बाद अगर हम नेक्स्ट सेकंड पार्ट की बात करें तो सेकंड पार्ट के अंदर वहाँ पर है nine x square plus six x minus three. अब एक तरीका तो ये है कि आप नाइन कॉमन निकाल लो, और एक तरीका है कि हम बिना कॉमन निकाले भी कर सकते हैं। अगर completing the square proper method पे जाओगे तो आपको कॉमन निकालना पड़ेगा, ठीक है, लेकिन हम यहाँ पर बिना कॉमन निकाले करेंगे। अब जैसा कि मैंने अभी आप पीछे आपको बताया कि किस तरह से आपको परफेक्ट स्क्वायर बनाना है, तो जो पहले वाली टर्म है इसका आपको स्क्वायर रूट करना है, थ्री एक्स आ गया, यहाँ पर कुछ लिखना है और इनको जब आप टू ए बी करोगे तो आपके पास सिक्स एक्स आना चाहिए। तो देखो टू है हमारे पास, थ्री एक्स है हमारे पास, अब यहाँ पर हम क्या मल्टीप्लाई करें कि ये सिक्स एक्स आए, तो ये टू थ्री जस्ट सिक्स एक्स तो पहले से बन रहा है, तो इसका मतलब ये नहीं कि यहाँ पर कुछ नहीं लिखना है, लिखना तो कुछ ना कुछ पड़ेगा। तो हम यहाँ पर वन लिख देते हैं, तो यहाँ पर बनेगा वन, ठीक है। अब जो आपने यहाँ पर बनाया था उसी का स्क्वायर आप यहाँ पर माइनस करेंगे, माइनस थ्री, तो ये क्या बन गया हमारे पास डी एक्स, ये आ गया थ्री एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर, नीचे आएगा minus one minus three minus four, minus four को आप इस तरीके से लिख सकते हैं। तो अब यहाँ पर जो फॉर्मेट है वो बन गया x square minus a square का, और ये था a square minus x square, ये बना x square minus a square, तो उल्टा वाला बन गया। तो इसका फार्मूला क्या होता है, वन अपॉन में टू ए, ए की जगह आ जाएगा two log x plus x minus a होता है इसमें ऊपर और नीचे होता है प्लस।
अब यहाँ पर लेकिन x का कोफिशिएंट थ्री है तो इसमें आपको जो भी आंसर आएगा इसको थ्री से और आपको डिवाइड करना है। तो ये आएगा वन अपॉन फोर, थ्री और इधर ले जाएंगे यहाँ पर, ये आ जाएगा one upon twelve log three x minus one three x plus three, ये हमारे पास का आंसर आ जाएगा वन अपॉन में twelve log three x minus one three x plus three. उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, कहता थ्री एक्स, अब ये रूट के अंदर आ गया, तो ये जो पिछली क्लास में हमने फार्मूले यूज़ करे थे वो वाले फार्मूले यहाँ पर आएंगे अब, क्योंकि रूट के अंदर आ रखा है। अब सबसे पहला काम आपको वही करना। अब यहाँ पर देखो थ्री इसमें, इससे और इससे तीनों को डिवाइड कर रहा है। जो हमने अभी पीछे क्वेश्चन किया था ना, यहाँ से थ्री भी आप यहाँ से भी कॉमन निकाल सकते थे, लेकिन अगर बिना कॉमन निकाले भी आप करना चाहो तो कर सकते हो। अब यहाँ पर हम बिना कॉमन निकाले करना चाहें यहाँ भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर बेटर रहेगा कि आप कॉमन निकाल लो, क्योंकि थ्री का स्क्वायर रूट करोगे तो वो रूट में आएगा, लेकिन थ्री कॉमन निकाल देंगे तो वो रूट हमारा ख़त्म हो जाएगा। तो कहीं पर आप कॉमन निकालो, कहीं पर मत निकालो, ये ध्यान में रख के निकालो कि कब कौन पर कैसे आपको आसान पड़ने वाला है। तो यहाँ पर मैं थ्री को कॉमन निकाल देता हूँ, तो थ्री यहाँ पर रूट के बाहर तो नहीं जाएगा अभी, अभी इसको यहीं पर रखो, ये आपके पास बना। अब ये जो रूट थ्री है इसको आप बेशक बाहर निकाल दो, वन अपॉन रूट थ्री, और अंदर आपके पास ये आ गया x square plus two x plus में फोर, तो ये बन गया आपके पास एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर, और इसके ऊपर लगा हुआ है रूट। देखो एक्स का स्क्वायर करोगे ये आ जाएगा, फिर टू ए भी करोगे तो फोर एक्स आ जाएगा, और फोर एक्स आना चाहिए लेकिन तो यहाँ तो टू एक्स है, सॉरी गलत हो गया। तो यहाँ पर हमें क्या करना चाहिए, यहाँ पर x प्लस टू ना लेकर हमें यहाँ पर करना चाहिए x प्लस वन। अब आप x का स्क्वायर करोगे ये आ गया, टू ए बी करोगे तो टू एक्स आ गया। अब यहाँ जो आपने वन लिखा है तो वन का स्क्वायर करेंगे ये माइनस आ गया, प्लस में फोर आ गया, तो वन अपॉन रूट थ्री। अब ये बन गया आपके पास one upon x plus one का होल स्क्वायर, इधर से आएगा minus one plus four, three आ गया, लेकिन थ्री को जब आप स्क्वायर की फॉर्म में लिखोगे तो यहाँ पर लिख देंगे हम रूट थ्री का स्क्वायर। अब ये बन गया आपके पास format one upon x square plus a square, लेकिन ये रूट के अंदर बना है, तो रूट के अंदर बना है तो हमारे पास फार्मूला क्या आएगा, ये जो वन बाय रूट थ्री है इसको तो आप ऐसे कैसे लिखेंगे, हमारे पास फार्मूला बना है इसका लॉग एक्स, एक्स की जगह आपको ये लिखना है एक्स प्लस वन, प्लस में रूट के अंदर आपको क्वेश्चन लिखना है। क्वेश्चन ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, क्वेश्चन ये है हमारा, इसमें से थ्री आपने कॉमन निकाल दिया है, उसका ध्यान रखना, थ्री कॉमन निकाल दिया है तो थ्री हमने यहाँ कॉमन निकाल रखा है, तो सिर्फ आपको ये लिखना है अंदर, तो x square plus two x plus में फोर।
अब x का कोफिशिएंट यहाँ पर वन है तो नीचे कोई डिवाइड करने की ज़रूरत नहीं है, यही हमारा आंसर बन जाएगा। ठीक है, one upon root three log x plus one x square plus two x plus four. अब यही काम आप यहाँ पर करो सेम, यहाँ पर तो कॉमन भी निकालने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल सेम तरीके से करेंगे स्टार्ट हम। तो वन अपॉन ये जो x माइनस फोर है इसको हम लिख लेते हैं x माइनस का साइन, यहाँ पर अगर हम टू लगाएंगे तो हमारे पास ये बन जाएगा x का स्क्वायर बन जाएगा, टू ए भी करेंगे तो फोर एक्स बनेगा। अब यहाँ पर हमारे पास टू आया तो टू का स्क्वायर ही आपको माइनस करना है और यहाँ पर प्लस वन है, प्लस वन लिख दिया। ठीक है, इन स्टेप को आप समझ गए तो बड़े आराम से कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड जिससे आप परेशान हो रहे होंगे ना, वो बड़े आराम से हो जाएगा। इधर आ गया ये x माइनस टू, इधर minus four plus one minus three आ गया, तो यहाँ लिख देंगे माइनस रूट थ्री का स्क्वायर। यहाँ पर प्लस था, यहाँ पर माइनस है, अब इतने डिफरेंस आ रहा, फार्मूला तो सेम ही लगना है इसका। लॉग x की जगह लिखेंगे x माइनस टू प्लस में रूट के अंदर लिखेंगे हम क्वेश्चन, क्वेश्चन ये है, ये हमारे पास इसका आंसर बनेगा क्वेश्चन नंबर एट्थ का सेकंड पार्ट। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर नाइन में, यहाँ पर भी वही चीज़ें हैं, लेकिन यहाँ पर रूट के मतलब न्यूमरेटर के अंदर है, करना सब कुछ वैसे ही है। एक्स स्क्वायर को आप पहले लिख लो, x square minus two x plus में फाइव। तो इसको हम completing the square method use करते हैं, तो एक्स स्क्वायर का स्क्वायर रूट करेंगे ये आ जाएगा माइनस का साइन। अब यहाँ पर हम लिख लेते हैं वन, क्योंकि जब आप टू ए बी करेंगे अब तो माइनस टू एक्स आ जाएगा। अब यहाँ पर वन लिखा है हमने तो वन ई का स्क्वायर हमने माइनस करना है और प्लस फाइव यहाँ पर आ गया। तो ये बना x माइनस वन का square minus one plus five four आ गया। फोर को हम लिख लेते हैं ऐसे टू का स्क्वायर। तो अब ये फॉर्मेट बना x square plus a square, लेकिन ये न्यूमरेटर पे है, तो न्यूमरेटर में होता है तो क्या होता है फार्मूले में, पहले आता है एक्स बाई टू, तो एक्स की जगह x minus one by two, उसके अंदर ये पूरा का पूरा ऐसे कैसे आ जाता है, ऐसे मतलब क्वेश्चन आ जाता है। उसके बाद प्लस यहाँ पर ए प्लस में है तो प्लस ही रहेगा, plus a square by two, a का स्क्वायर करेंगे बाई टू, फिर लॉग के अंदर x, x की जगह x माइनस वन प्लस फिर रूट के अंदर ये पूरा का पूरा क्वेश्चन।
यहाँ से कैंसिल हो गया और आंसर बना हमारा x minus one upon two root x square minus two x plus five plus two log x minus one plus x square minus two x plus five plus c. ये बनेगा हमारे पास नाइन्थ का जो फर्स्ट पार्ट है उसका आंसर। उसके बाद जो सेकंड पार्ट है, सेकंड पार्ट में भी बिल्कुल सेम इसी तरीके से प्रोसीड करना है। यहाँ पर जो एक्स स्क्वायर वाली टर्म है पहले इसको लिखो आप, four x square minus four x plus ten. अब देखो यहाँ से भी हम चाहें तो टू कॉमन निकाल सकते हैं, पर मत निकालो। क्यों मत निकालो? क्योंकि फोर का स्क्वायर रूट टू हो जाएगा। अगर टू में कॉमन निकाल दूंगा तो टू बचेगा और टू का स्क्वायर रूट करना पड़ेगा तो रूट टू आ जाएगा। तो हमें ऐसे यहाँ पर ऐसे ही आसान पड़ेगा। तो हम यहाँ पर इसका स्क्वायर जब करते हैं तो इसको फोर एक्स स्क्वायर की जगह लिख लेंगे टू एक्स, यहाँ माइनस का साइन है माइनस लगाएंगे, और यहाँ पर हम क्या लिखना चाहिए हमें कि हमारे पास फोर एक्स आ जाए, तो यहाँ पर लिख लेते हैं वन, टू ए बी करेंगे तो माइनस फोर एक्स हमारे पास आ रहा है। अभी जो माइनस वन हमने यहाँ बनाया इसी का स्क्वायर माइनस कर देंगे, प्लस में बन गया टेन। तो ये आया टू एक्स माइनस वन का स्क्वायर माइनस वन प्लस में टेन यानी नाइन आ गया, नाइन को लिख लेते हैं हम थ्री का स्क्वायर। अब ये बन गया हमारे पास x square plus a square. तो इसमें क्या होगा फार्मूले में बिल्कुल इसी तरीके से होगा जैसे हमारे पास ये बना था। तो एक्स बाई टू, एक्स की जगह यहाँ पर है two x minus one by two, फिर रूट के अंदर क्वेश्चन लिखेंगे, क्वेश्चन ये है फोर एक्स स्क्वायर, ठीक है। उसके बाद फिर प्लस में a square by two, three का स्क्वायर करोगे नाइन आ जाएगा, nine by two log x की जगह टू एक्स माइनस वन और प्लस में जो रूट के अंदर टर्म है उसको उठा के ऐसा कैसे लिख दो, ten minus four x plus four x square plus c, ये हमारे पास आंसर बनेगा इसका। और हाँ एक चीज़ और रह गई, तो यहाँ पर जो x का कोफिशिएंट है वो टू है, तो इस पूरी इक्वेशन को टू से डिवाइड कर देना, या फिर आप ऐसे लिखने की बजाय आप ऐसे करो, इस पूरे को हमने कर दिया टू से डिवाइड। आप इस टू को अंदर मल्टीप्लाई करो या मत करो, ऐसे ही छोड़ दोगे ये भी आपका आंसर ठीक है, डिवाइड अंदर मल्टीप्लाई कर दोगे तो भी आपका आंसर ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर टेंथ। अब टेंथ में जो दूसरी वाली टाइप आज हमने डिस्कस करी थी स्टार्टिंग में, अब वो टाइप बन रही है क्योंकि ऊपर आप देख रहे हो, ऊपर आपके पास एक लीनियर इक्वेशन आ गई, ऊपर कांस्टेंट नहीं है, ऊपर कांस्टेंट हो चाहे कुछ भी हो तो हमने जो पीछे हमने करें उस तरह का बन जाएगा, लेकिन ऊपर कांस्टेंट नहीं है तो आपको इसको पुट करके चलना पड़ेगा। आपने पुट किया टू एक्स प्लस वन को ए इंटू में d by d x of denominator प्लस में बी, तो ये आ गया two x plus one a into में इसका डेरिवेटिव करेंगे आ जाएगा फोर एक्स प्लस में फोर प्लस बी। अब दोनों साइड्स को आप कंपेयर करो, कंपेयरिंग बोथ साइड्स, जब हम दोनों साइड्स को कंपेयर करेंगे तो कंपेयर करने पर जो x का कोफिशिएंट है यहाँ पर तो टू है और यहाँ पर x का कोफिशिएंट बनेगा जब हम इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये बनेगा फोर ए, फोर को इधर लाएंगे, a की वैल्यू मिल गई आपको वन बाई टू। अब जो कांस्टेंट है, कांस्टेंट इधर वन है और यहाँ पर कांस्टेंट आएगा फोर ए प्लस में बी। अब फोर ए की वैल्यू हमारे पास टू है तो हमने यहाँ पर टू पुट करा तो यहाँ से बी की वैल्यू मिल जाएगी आपको माइनस वन। तो ए की वैल्यू आ गई, बी की वैल्यू आ गई, उसको आपको यहाँ पर पुट कर देना है। ये क्या था हमारे पास two x plus one, two x plus one, यानी इस टू एक्स प्लस वन की जगह क्या आ जाएगा ए, ए यानी half of four x plus four और बी की जगह माइनस वन डिवाइडेड बाय नीचे वाली टर्म। अभी जो नीचे वाली टर्म आई है ना इसको सेपरेट कर देंगे, तो ये half of four x plus four, half को बाहर निकाल दिया हमने और अंदर हमारे पास था two x square plus four x minus three, इसको अलग कर देंगे और इधर से जो माइनस वन आ रहा है इसको अलग कर देंगे, minus one upon two x square four x minus three. अब इसको इंटीग्रेट करने के ये, ये वाला तरीका हमारा करने का पर्पस क्या होता है, खाली ये नहीं कि हम ऐसे ही कर रहे हैं, हवा में कर रहे हैं इसको। ये करने का मतलब ही ये होता है कि जो नीचे वाली टर्म है उसका डिनोमिनेटर बन जाए, उसका, अ, डेरिवेटिव बन जाए। तो एक तो ये डेरिवेटिव ऊपर बनेगा, देखो नीचे वाले का डेरिवेटिव ऊपर बनेगा और दूसरा जो पार्ट है वो कांस्टेंट में आ जाए, ये पर्पस होता है इसका। तो अब यहाँ पर हमने देखा कि भाई इसका जब एग्जैक्ट डेरिवेटिव ऊपर आ गया तो ये तो आपके पास आ गया integration half of log two x square plus four x minus three. ठीक है, जब भी आप, आपको पता है कि भाई नीचे वाले का अगर डेरिवेटिव ऊपर दिया होता है तो आंसर आप डायरेक्टली लिख सकते हो लॉग में। उसके बाद अगर मैं इसके दूसरे वाले पार्ट की बात करूं तो यहाँ पर आपको वही completing the square method use करना है। अब यहाँ पर टू का अगर हम स्क्वायर रूट करेंगे तो रूट टू आएगा, तो इसमें बेटर है कि आप टू को यहाँ से कॉमन निकाल दो। अब टू को कॉमन निकालेंगे तो वो टू तो आ जाएगा बाहर और यहाँ पर क्या रह जाएगा एक्स स्क्वायर, इसमें से टू कॉमन निकालेंगे तो टू एक्स, अब इसमें तो टू है ही नहीं तो इसको लिख देंगे माइनस थ्री बाई टू। तो ये वाला पोर्शन तो हमारा हो गया, इसको बार बार लिखने की ज़रूरत नहीं है, एंड में आंसर में डाल देंगे बस। अब यहाँ पर इसका परफेक्ट स्क्वायर बनाओ, तो यहाँ इसका परफेक्ट स्क्वायर बनाएंगे, आप, आपके पास बन गया एक्स स्क्वायर का एक्स आ गया, और यहाँ टू एक्स है तो यहाँ लिख लेंगे हम प्लस वन, ताकि इसका स्क्वायर करें तो ये आ जाए, टू ए भी करें तो ये आ जाए, और जो वन है यहाँ पर वन का स्क्वायर माइनस कर देंगे, और इधर साथ में माइनस थ्री बाई टू है, इसको लिख लिया। इसका स्क्वायर करेंगे वन आएगा, और इसके साथ सिंप्लीफाई करेंगे minus one minus three by two यानी आ जाएगा माइनस फाइव बाई टू। और ये जो माइनस फाइव बाई टू है इसको लिख देंगे हम रूट फाइव रू अपॉन में टू का होल स्क्वायर। अब इसमें आप फार्मूला लगाओ x square minus a square का, तो जब इसमें x square minus a square का लगाओगे तो वही लगाना है जो हम पार्शल में लगाते हैं वन बाई टू ए वाला, तो वो लगाएंगे तो आएगा ये वन बाई टू तो बाहर है ही, वन बाई टू ए, ए की जगह root five upon root two log x minus a divided by x plus a plus में सी। अब यहाँ से ये वाला जो रूट टू है इस रूट टू के साथ सिंप्लीफाई हो जाएगा, तो ये बनेगा यहाँ पर रूट टू, तो यहाँ हमारे पास माइनस वन बाई टू और इधर आ जाएगा रूट टू इंटू में रूट फाइव, और उसके बाद आ गया लॉग। इसका जब एलसीएम लेंगे तो यहाँ पर रूट टू एक्स आ जाएगा, इधर रूट टू आ जाएगा, root two x root two minus root five, और नीचे आ जाएगा root two x plus root two plus root five plus में सी। इसको सिंप्लीफाई करेंगे आ जाएगा minus one by two root ten, फिर log root two x root two minus root five root two x plus root two minus root five. ठीक है, ये हमारा आंसर आएगा। तो ये हमारा उसका सेकंड पार्ट देखते हैं। सेकंड पार्ट में कहता है ऊपर है टू एक्स प्लस वन और नीचे आपको ये दिया है, तो उसी क्वेश्चन की तरह इसको भी स्टार्ट करते हैं। पहले हम पुट करते हैं two x plus one equals to a times of d by d x of denominator, तो eighteen minus four x minus x square plus में बी। तुमने यहाँ पर लिखा टू एक्स प्लस वन और इधर इसका डेरिवेटिव करा तो आ जाएगा minus four minus two x. अब यहाँ से जब दोनों साइड्स को हम कंपेयर करेंगे, कंपेयरिंग बोथ साइड्स, कंपेयरिंग बोथ साइड्स, तो इसमें x का कोफिशिएंट यहाँ से आएगा टू, यहाँ से आएगा जब आप इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस टू ए, यानी a की वैल्यू आ गई माइनस वन। और जब b का निकालेंगे तो इधर वन है आपके पास, इधर आ जाएगा माइनस फोर ए प्लस में b। तो a की जगह माइनस वन है, यहाँ पुट करेंगे तो ये आ जाएगी प्लस फोर, प्लस फोर को उधर ले जाके माइनस करोगे तो b की वैल्यू आ जाएगी माइनस थ्री। तो अब इन दोनों वैल्यूज़ को आप यहाँ पर पुट करो और इंटीग्रेशन आपका क्या बन गया, ऊपर इसकी जगह आ जाएगा न्यूमरेटर की जगह a, a की जगह माइनस वन इंटू में minus four minus two x divided by eighteen minus four x minus x square, और b की जगह आपके पास माइनस थ्री है तो b की जगह माइनस थ्री आ गया। अब इन दोनों टर्म्स को आपको कर देना है सेपरेट। पिछले क्वेश्चन में जैसे सेपरेट किया था, ये माइनस बाहर आ गया, इधर से रह गया minus four minus two x divided by eighteen minus four x minus x square, और इधर से रह गया आपके पास माइनस थ्री को बाहर निकालो तो ये आ जाएगा वन अपॉन में eighteen minus four x minus x square. तो यहाँ से इसका डेरिवेटिव तो ऊपर आपके पास मिल गया, माइनस फोर एक्स का माइनस फोर होता है, माइनस एक्स स्क्वायर का माइनस टू एक्स होता है, तो ये तो आंसर आ गया सीधा आपका लॉग में। तो ये तो बन जाएगा minus log eighteen minus four x minus x square. अब इधर से जो ये वाला पार्ट है इसको हम सिंप्लीफाई करते हैं, जो माइनस थ्री है इसको तो आप ऐसे कैसे रखो, इसको कुछ नहीं करना। और पहले अब यहाँ से माइनस कॉमन निकाल दो, तो एक्स स्क्वायर प्लस में, ये प्लस में और ये माइनस में। तो यहाँ पर कंप्लीटिंग द स्क्वायर बनाते हैं, ये वाली टर्म आपको एज इट इज़ लिखते हुए चलनी है, ठीक है। या आप इसको आई वन लेके इसको सॉल्व कर दो, बाद में दोनों को इकट्ठा करके लिख दो, ठीक है। अभी मैं इसमें बस एरो ऐसे डाल रहा हूँ, मतलब ये वाली टर्म हमने यहाँ पर लिख ली। अब इसको जब हमने सॉल्व करा तो आया हमारे पास minus three one upon minus, अब इसका बनाते हैं हम परफेक्ट स्क्वायर। तो यहाँ पर x है, यहाँ पर फोर है, तो यानी यहाँ पर आना चाहिए हमारे पास x प्लस टू, और टू का स्क्वायर करेंगे यहाँ पर, और उसके बाद है माइनस एटीन। तो ये बन गया हमारे पास minus three one upon minus x plus two का स्क्वायर और minus eighteen minus four minus twenty two, यानी रूट ट्वेंटी टू का स्क्वायर आ गया। अभी जो माइनस बाहर निकाला था इसको वापस अंदर ले जाओ, तो ये बन गया one upon root twenty two का square minus x plus two.
अब आपके पास यहाँ पर फार्मूला बनेगा कौन सा, a square minus x square का। तो a square minus x square का फार्मूला क्या बन जाएगा, minus three one upon two a log a plus में एक्स, ए प्लस एक्स और नीचे आ जाएगा ए माइनस एक्स। तो ये आपका आंसर आ जाएगा। अब चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ पर। इलेवेंथ में भी क्वेश्चन उसी तरह के ही हैं दोनों, ये दोनों क्वेश्चन। अब यहाँ पर बस फ़र्क इतना है कि आपको दो फैक्टर दे रखे हैं, तो इन फैक्टर को पहले आपको दोनों को मल्टीप्लाई कर लेना है। मल्टीप्लाई करके फिर नीचे आपके पास एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगी। तो सिक्स एक्स प्लस सेवन और नीचे आ गया आपके पास x square minus nine x plus में ट्वेंटी। तो ये जो क्वेश्चन अभी हमने पीछे किया था, बिल्कुल इसी क्वेश्चन की तरह आप स्टार्ट करेंगे। ये वाला क्वेश्चन या इससे पहले जो हमने किया था वो वाला क्वेश्चन, बिल्कुल इसी तरीके से आप इसको स्टार्ट करेंगे। पुट करेंगे हम पहले, तो पुट किया हमने six x plus seven a into में d by d x of denominator plus में बी। तो यहाँ पर आया सिक्स एक्स प्लस सेवन, यहाँ पर आ गया a two x minus nine. अब यहाँ पर फिर कंपेयर करेंगे तो x के साथ यहाँ पर सिक्स है, यहाँ पर x के साथ है टू ए, तो a की वैल्यू आ गई थ्री। यहाँ से कांस्टेंट है seven minus nine a plus में बी, नाइन की जगह आ गया minus twenty seven, minus twenty seven यहाँ पर ए की जगह थ्री पुट करोगे तो minus twenty seven plus seven यानी बी की वैल्यू आ जाएगी थर्टी फोर। तो इंटीग्रल जो हमारा वो बना, ए की जगह हमने पुट करा three, two x minus nine plus b की जगह थर्टी फोर डिवाइडेड बाय इन दोनों को मल्टीप्लाई करके ये हमारे पास बना था x square minus nine x plus twenty. अब फिर वही काम करना आपको, ये टर्म को सेपरेट करना है, इसको सेपरेट करना है, तो थ्री यहाँ बाहर निकाल दो, two x minus nine x square minus nine x plus twenty, और यहाँ से जो थर्टी फोर है इस थर्टी फोर को आप बाहर निकाल दो, ये बन गया। अब यहाँ पर तो इसका डेरिवेटिव आपके पास ऊपर है तो सीधा लॉग में बन जाएगा ये, तो ये बन जाएगा three log x square minus nine x plus twenty. और जो ये वाला पोर्शन है इसमें फिर आपको एक कंप्लीटिंग द स्क्वायर करना है, यहाँ पर आ गया प्लस थर्टी फोर। अब यहाँ है x square minus nine x है, अब यहाँ पर नाइन आ रहा है तो एक्स स्क्वायर का तो चलो हमने स्क्वायर रूट कर दिया एक्स। अब यहाँ पर हमें क्या लिखना चाहिए कि इसको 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 मल्टीप्लाई करने पर नाइन आ जाए। अभी तक सारों में इवन नंबर आ रहा था, कोई दिक्कत नहीं हो रही थी, अब आ रहा है यहाँ पर ऑड नंबर। तो यहाँ पर आपको लिख लेना चाहिए नाइन अपॉन टू।
ठीक है, क्यों लिखना चाहिए? क्योंकि टू एक्स और नाइन अपॉन टू, इन तीनों को जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो नाइन एक्स आपका बनेगा। और उसके बाद फिर नाइन बाई टू का स्क्वायर ही आपको माइनस करना है, और लास्ट में हमें दिया हुआ है प्लस ट्वेंटी, तो ये कितना बना plus thirty four x minus nine by two का स्क्वायर, ये आ जाएगा यहाँ से माइनस एटी वन अपॉन में फोर, ये आ जाएगा यहाँ से एटी, तो minus eighty one plus eighty यानी माइनस वन अपॉन फोर आएगा, इसको हम लिख लेंगे माइनस वन बाई टू का स्क्वायर। अब ये x square minus a square वाला ही फॉर्मेट बना, तो ये बन गया thirty four one by two a, one by two a, a की जगह one by two log x minus a, x minus a और नीचे आ जाएगा एक्स प्लस ए। इस टू से टू कैंसिल आ जाएगा, थर्टी फोर लॉग, यहाँ से टू एलसीएम ले लेंगे तो आएगा टू एक्स माइनस टेन, नीचे आ जाएगा टू एक्स माइनस एट। तो दोनों के एलसीएम में टू आएगा, वो ऊपर नीचे कैंसिल हो जाएगा, और यहाँ से भी आप टू और कॉमन निकाल सकते हो अभी, तो ये बनेगा आपके पास thirty four log x minus five x minus four plus में सी, और ये जो हमने लिखा था ये भी हमारे साथ आंसर में रहेगा। तो इलेवेंथ का जो फर्स्ट पार्ट है ये आ गया यहाँ पर हमारे पास six x square minus nine x plus twenty six आ रहा है यहाँ पर, यहाँ हमारा थ्री आ रहा है। चलो देखते हैं इसे, थर्टी फोर लॉग और अंदर वाला जो पोर्शन है क्वेश्चन यानी गलत दिया हुआ है। क्वेश्चन जो है यहाँ पर बुक के बुक में जो क्वेश्चन है उसके हिसाब से हमारा आंसर ठीक है, लेकिन बुक में जो आंसर दिया हुआ है उसमें यहाँ पर रूट होना चाहिए, यहाँ पर रूट होना चाहिए, तब हमारा जो आंसर है तब ये बनेगा। ठीक है, बिना रूट के आप करोगे तो यही हमने जो करा है ऐसे बनेगा। ठीक है, रूट अगर आ जाएगा तो फिर जो बुक का आंसर है वो आएगा। कैसे आएगा वो हम इसमें समझ लेते हैं कैसे आएगा। तो हमने जो क्वेश्चन है जो उसके हिसाब से हमने कर दिया है, आंसर डिफरेंट आ रहा है, क्यों? क्योंकि क्वेश्चन ही गलत दे रखा है बुक में। ठीक है, अब कमेंट में एक कमेंट करके ये मत बताना कि सर आंसर गलत आ रहा है, वो मैंने आपको पहले ही क्लियर कर दिया कि क्यों गलत आ रहा है। तो इसका जो सेकंड पार्ट है इसमें भी हम ऐसे स्टार्ट करते हैं, पुट करते हैं two x plus three equals to a into में डेरिवेटिव ऑफ दिस, जो रूट के अंदर है उसका डेरिवेटिव लिख देना आपको, तो two x plus four plus में बी। फिर कंपेयर करेंगे, यहाँ से एक्स का कोफिशिएंट टू है, यहाँ से आएगा टू ए, तो ए की वैल्यू आ गई वन, कांस्टेंट का इधर से थ्री है, इधर से आएगा फोर ए प्लस में बी, ए की जगह वन पुट करेंगे तो फोर, फोर को इधर लाके माइनस करोगे, बी की वैल्यू आ गई माइनस वन। तो इंटीग्रेशन बना हमारा टू एक्स प्लस थ्री की जगह हम लिख देंगे ए, ए की वैल्यू है वन, बी की minus one divided by x square plus four x plus one. इसको हमने टू एक्स प्लस फोर को अलग करा, x square four x plus one और माइनस वन को अलग कर दिया, x square plus four x plus one. अब इसका इंटीग्रेशन तो नीचे वाले का जब डेरिवेटिव ऊपर आ गया, लेकिन अब ये रूट के अंदर है, ये ध्यान रखना। अब ये रूट के अंदर है तो इसमें या तो आप सब्सटीट्यूट करके करो इसको, ये वाला जो पोर्शन है इसको हमने पुट कर दिया x square plus four x plus one equals to t, तो इसका डेरिवेटिव आएगा टू एक्स प्लस में four d x equals to d t. तो ये वाला पोर्शन पूरा ख़त्म हो गया, यहाँ पर आ गया आपके पास डी टी और नीचे आ गया रूट टी, और रूट टी का जो इंटीग्रेशन होता है वो होता है टू रूट टी। ठीक है, ये वाला जो पोर्शन है इसको हम अलग सॉल्व कर लेते हैं। ये टू रूट टी का मतलब हो गया टी की जगह अगर हम वैल्यू पुट करें, टी की जगह हमने वैल्यू पुट कर दी तो ये आ गया आपके पास x square plus four x plus one. ठीक है, ये तो हो गया इसका इंटीग्रेशन। अब इसका इंटीग्रेशन कर लेते हैं, तो ये हमारे पास आ रहा है one upon x square plus four x plus one. तो इसको परफेक्ट स्क्वायर में किया हमने, ये बन जाएगा एक्स प्लस टू का स्क्वायर, फिर टू का स्क्वायर माइनस करेंगे plus one, x plus two का स्क्वायर इधर से आ जाएगा माइनस थ्री, माइनस थ्री को हम ऐसे लिख लेते हैं। तो ये बन गया हमारे पास x square minus a square. ये रूट के अंदर है लेकिन डिनोमिनेटर में, तो इसमें जो फॉर्मेट है उसके हिसाब से आंसर इसका बनेगा log of x plus two, फिर प्लस के अंदर जो भी टर्म है एज इट इज़ आपको उठा के लिख देनी है, मतलब आपको ये लिख देना है। तो हमारा जो फाइनल आंसर बना, जो पहले वाला इंटीग्रल है उसको सॉल्व करके ये आया था two root x square plus four x plus one, और जो बाद वाला पोर्शन आया ये आया हमारे पास log of x plus two plus x square plus four x plus one. ठीक है, ये हमारे पास आंसर आ गया इसका।
माइनस आ रहा है, माइनस, अच्छा बीच में यहाँ पर ये माइनस था देखो, तो ये माइनस, इसका इंटीग्रेशन करा तो माइनस तो हमने लिया नहीं, यहाँ पर इसकी जगह पर आप माइनस पुट कर दो, ठीक है। तो बाकी सारा आंसर हमारा ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ का देखते हैं फर्स्ट पार्ट। अब यहाँ पर ये मल्टीप्लिकेशन में दे रखा है, तो स्टार्ट आपको वैसे ही करना है जैसे हम ये अभी लास्ट के जो दो तीन क्वेश्चन करते आए ना, वैसे बिल्कुल स्टार्ट करना है। आपको पुट करना है x minus three equals to a into में इसका डेरिवेटिव, ठीक है। तो मैं डायरेक्टली लिख रहा हूँ इसका डेरिवेटिव और प्लस में बी। तो यहाँ पर कोफिशिएंट कंपेयर करेंगे तो x का कोफिशिएंट इधर तो वन है, इधर है टू ए, तो a की वैल्यू आ जाएगी वन बाई टू। कॉन्स्टेंट इधर माइनस थ्री है, इधर आ जाएगा आपके पास थ्री ए प्लस में बी। अब यहाँ पर ए की जगह वन बाई टू डालोगे, थ्री बाई टू हो जाएगा, इसको इधर लाके सॉल्व करोगे तो बी की वैल्यू आ जाएगी माइनस नाइन बाई टू। तो ए और बी दोनों की वैल्यू आ गई हमारे पास। तो इंटीग्रेशन क्या बनेगा, x माइनस थ्री की जगह हम ये लिखेंगे, x माइनस थ्री की जगह हम ये लिखेंगे, a की जगह one by two, two x plus three, b की जगह माइनस नाइन बाई टू और इस पूरे के साथ इंटू में रूट वाला पार्ट हो गया, ठीक है। ये हमारा हो गया इंटीग्रेशन। अब इसमें से जो ये वाला जो पहला वाला पोर्शन है ना, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करते हैं, तो ये वन बाई टू तो कांस्टेंट है, इसको बाहर लिख लो, two x plus three into में x square plus three x minus eighteen, इसको अलग कर दो और माइनस नाइन बाई टू को अलग कर दो, इंटीग्रेशन ऑफ दिस। अब यहाँ पर इंटीग्रेशन हम क्या करेंगे, देखो यहाँ जो substitution method के अंदर हमने एक स्पेशल फॉर्म पढ़ी थी, अगर किसी फंक्शन का एग्जैक्ट डेरिवेटिव यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन में होता है तो इसमें आप डायरेक्ट पावर रूल लगा सकते हो। अगर वो याद नहीं रहती प्रॉपर्टी तो आप यहाँ पर इसको टी पुट करके भी कर सकते हो। दोनों में से जैसा तरीका आपको याद रहे वैसा आप कर दो। तो अगर मैं डायरेक्ट प्रॉपर्टी लगाता हूँ तो यहाँ को इसका कुछ नहीं करना है क्योंकि इसका डेरिवेटिव ये है, आपको सिर्फ इसमें पावर रूल लगा देना है। तो x square plus three x minus eighteen की पावर होगी थ्री बाई टू और इसको टू बाई थ्री से और यहाँ पर मल्टीप्लाई कर देना है। अच्छा यहाँ पर लिख दो, यहाँ जगह नहीं है तो फिर हम इसको एंड में लिख देते हैं माइनस नाइन बाई टू। इसका इंटीग्रेशन अभी हो नहीं सकता, इसको परफेक्ट स्क्वायर में लिखेंगे तो x प्लस, अब यहाँ पर आ रहा है थ्री, तो थ्री यहाँ पर तब आएगा जब इधर आप लिखोगे थ्री बाई टू और इसी का स्क्वायर यहाँ पर माइनस कर देंगे, थ्री का नाइन हो गया, टू का फोर हो गया, माइनस एटीन।
तो ये आ गया टू से ये टू कैंसिल, ये हो गया one by three x square plus three x minus eighteen की पावर थ्री बाई टू। इसका तो हो गया काम तमाम। अब रह गया इधर का मामला, ये हो गया x plus three by two का स्क्वायर, यहाँ से आ जाएगा एटीन फोर ज़ा सेवेंटी टू और minus nine, minus eighty one बनेगा। माइनस एटी वन को आप लिख लो नाइन बाय और नीचे फोर है, इस तरीके से लिख लो। तो अब यहाँ ऊपर बन गया आपके पास x square minus a square, ये वाला फॉर्मेट बन गया। अब इस फॉर्मेट के हिसाब से अगर हम चलें तो हमारा इंटीग्रेशन क्या बनेगा, ये आ जाएगा वन बाय थ्री, ये तो ऐसा कैसे ही रहेगा, इसका तो कुछ करना नहीं, ये तो हमारा आंसर आ गया। यहाँ पर ये नाइन बाई टू भी है, इसका जो फार्मूला होता है उसके हिसाब से x बाई टू, एक्स की जगह ये है बाई टू, फिर रूट के अंदर जो क्वेश्चन होता है ये है क्वेश्चन, फिर उसके बाद माइनस ए स्क्वायर, क्योंकि ए स्क्वायर यहाँ माइनस में आ रहा है तो माइनस लगाना है, ए स्क्वायर इसी का स्क्वायर कर दो, eighty one upon four by two होता है तो यहाँ पर टू से डिवाइड कर देंगे, फिर लॉग एक्स और फिर रूट के अंदर जो क्वेश्चन था वो वैसे का वैसे उतार दो। ये आया हमारे पास। अब इसको इकट्ठा करके थोड़ा सा लिख दो, ये वाला पोर्शन तो ऐसे का ऐसे ही आ जाएगा। यहाँ से देखो ये जो एलसीएम आएगा ना टू, ये टू एक्स प्लस में थ्री बन जाएगा, और ये जो नाइन बाई टू है इसको भी आप अंदर ही मल्टीप्लाई कर दो, तो ये हो जाएगा नाइन बाई नीचे टू, ये वाला टू और जो एलसीएम के साथ टू आएगा ये तीनों मल्टीप्लाई हो जाएंगे, ये एट आ जाएगा, इधर आ जाएगा टू एक्स प्लस में थ्री और रूट के अंदर ऐसे का ऐसे ही माइनस, यहाँ से देखो ये नाइन इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, नाइन वन जा नाइन, नाइन एट जा सेवेंटी टू, और नीचे टू इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, टू फोर जा एट, एट टू जा सिक्सटीन, तो ये बनेगा सेवन टू नाइन अपॉन में सिक्सटीन, और साइन आ रहा है माइनस का, एक माइनस ये, एक माइनस ये मिलकर बन जाएगा प्लस, ठीक है, ब्रैकेट हमने खोल दी। अब यहाँ पर ये आ गया लॉग ऑफ, ये हो जाएगा two x plus three upon two और प्लस में रूट के अंदर ये ऐसे का ऐसे, ये पूरी टर्म रूट के अंदर है, प्लस में सी, तो ये हमारा आंसर बनेगा इसका। उसके बाद नेक्स्ट जो इसका पार्ट था, इसको सॉल्व करते हैं। इसमें भी स्टार्ट आपको वैसे ही करना है जैसे हमने यहाँ पर किया था। अब इसमें हमने क्या करा, तो x है और इसको जो पुट करा हमने टू एक्स प्लस थ्री को हमने पुट कर लिया a इंटू में इसका डेरिवेटिव, तो ये आ गया एट एक्स प्लस में फाइव। अब यहाँ पर कोफिशिएंट कंपेयर करेंगे, इधर से टू आ गया, इधर से एट ए आ गया, तो ए की वैल्यू आ जाएगी वन बाय फोर। और कांस्टेंट का करेंगे तो इधर से थ्री है, इधर से आएगा, अच्छा इधर बी हो रह गया भाई, इधर से आ जाएगा फाइव ए प्लस में बी। अब यहाँ पर ए की वैल्यू हमारे पास वन बाय फोर है, तो वन बाय फोर यहाँ पुट करोगे तो फाइव बाय फोर हो गया, उसको इधर लाओगे तो three minus five by four equals to b, यानी बी की वैल्यू मिल गई सेवन अपॉन फोर। अब इन वैल्यूज़ को आप यहाँ पर डाल दो तो इंटीग्रेशन क्या बन गया, टू एक्स प्लस थ्री की जगह आ गया one upon four eight x plus में फाइव प्लस में बी की जगह सेवन अपॉन फोर, और इस सबको मल्टीप्लाई कर दिया जो रूट के अंदर लिखा हुआ है four x square plus five x plus six a. फिर जैसे पिछले क्वेश्चन में इस टर्म को सेपरेट करा, इसको सेपरेट करा, तो यहाँ भी सेपरेट कर दो। तो सेपरेट करने के बाद ये आ गया one by four eight x plus five into four x square plus five x plus six d x, integration कर दिया, प्लस सेवन बाय फोर इसको बाहर निकाल दो, अंदर रह गया आपके पास four x square plus five x plus six. अब इसको इंटीग्रेट करते हैं हम। अब इसको इंटीग्रेट करने के लिए यहाँ पर हमने क्या करा, ये तो आपके पास वही बन गया कि भाई इसका डेरिवेटिव यहाँ पर है तो सीधा इसमें पावर रूल लगा दो, तो ये आ जाएगा one by four four x square plus five x plus six की पावर थ्री बाई टू और multiplied by two by three plus seven by four. यहाँ पर इसको परफेक्ट स्क्वायर में बदलना पड़ेगा, इसका स्क्वायर रूट करोगे आ जाएगा टू एक्स। अब यहाँ टू एक्स के साथ यहाँ पर आप क्या लिखना चाहिए कि आपके पास फाइव बाई टू आ जाए। देखो टू एक्स के साथ यहाँ पर मैं क्या लिखूँ कि यहाँ पर मेरे पास फाइव बाई टू आ जाए। अगर डायरेक्टली हमें पता नहीं चलता तो y मान के यहाँ पर निकाल लो वैल्यू, तो यहाँ y की वैल्यू निकालोगे तो क्या आएगा, देखो यहाँ पर टू नीचे जाएगा, ठीक है, x को तो रहने दो, हमें तो सिर्फ फाइव चाहिए, फाइव से मतलब है हमें, तो हमें यहाँ पर आ जाए फाइव बाय फोर लिखना पड़ेगा। अब आप इसको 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 तीनों को मल्टीप्लाई करोगे तो फाइव ही बचेगा। अब इसका स्क्वायर यहाँ पर कर दो, पाँच का स्क्वायर हो जाएगा पच्चीस, चार का हो जाएगा सोलह, प्लस में सिक्स।
अब यहाँ से ये हो जाएगा कैंसिल, तो ये बन गया one upon six, two into three six, four x square plus five x plus six की पावर थ्री बाई टू। तो एक पोर्शन तो हमारा सॉल्व हो गया, ठीक है। अब रह गया ये दूसरा पोर्शन। अब इसको देखो, इस पर फोकस करते हैं। अब यहाँ पर आया seven upon four, two x plus five upon four, आ जाएगा सिक्सटीन सिक्स ज़ा नाइन्टी सिक्स, नाइन्टी सिक्स में से ट्वेंटी फाइव को माइनस करोगे तो ये आ जाएगा आपके पास सेवेंटी वन, ठीक है। Ninety six minus twenty five, seventy one आ गया, प्लस का आएगा डी एक्स। अभी जो सेवेंटी वन है इसका अगर आप स्क्वायर रूट करोगे, सेवेंटी वन आ रहा है, ए स्क्वायर बाय टू, चलो तो इसको अगर आप यहाँ पर लिख लो, इसको लिख लो आप रूट सेवेंटी वन अपॉन में फोर का स्क्वायर। तो अब हम करते हैं इसको इंटीग्रेट। अब ठीक है, इंटीग्रेट अभी हमने करा नहीं है, इंटीग्रेशन का साइन यहाँ पर अभी रहेगा, अभी तो हमने बस इसको सॉल्व किया है। अब हम इसको इंटीग्रेट करते हैं, तो x square plus a square वाला फॉर्मेट लगाएंगे तो सेवन बाय फोर है वो तो ऐसा का ऐसे ही रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पर आपके पास x square plus a square root के अंदर होता है जो, उसके अंदर पहले आता है एक्स बाई टू, तो एक्स बाई टू करेंगे तो two x plus five upon four by two, उसके बाद फिर रूट के अंदर जो टर्म है एज इट इज आ जाती है। रूट के अंदर क्या है हमारे पास four x square plus five x plus six, उसके बाद फिर आता है यहाँ पर प्लस में ए स्क्वायर बाई टू। अब यहाँ जो इसका स्क्वायर करेंगे हम, तो इसका स्क्वायर करने पर ये आएगा सेवेंटी वन अपॉन सिक्सटीन और बाई टू आएगा इसलिए टू और आ जाएगा यहाँ पर। फिर लॉग एक्स, एक्स की जगह two x plus five by four और प्लस में जो रूट के अंदर टर्म थी वही वाली टर्म हमारी आ जाएगी। तो रूट के अंदर हमारे पास क्या टर्म थी, रूट के अंदर था हमारे पास four x square plus five x plus में सिक्स। अब हमने इसका इंटीग्रेशन तो कर दिया, लेकिन इसके इंटीग्रेशन में देखो यहाँ पर x नहीं है, यहाँ पर टू एक्स है, तो जो भी हमारा आंसर आएगा इसको हमें टू से डिवाइड और करना है। तो टू से डिवाइड करने की बजाय मैं सीधा इसको ऐसे कर दूँ वन बाई टू से मल्टीप्लाई इस पूरी इक्वेशन को, ठीक है, सी को छोड़कर बाकी सबको टू से हमने डिवाइड कर दिया। तो अब यहाँ पर इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो गया सेवन अपॉन एट और यहाँ पर आ गया आपके पास फोर टू जा eight x plus five upon में फोर, और ये वाला टू भी इधर आ जाएगा इसके साथ। ये वाली टर्म कुछ नहीं करना आपको, plus seventy one upon thirty two, और इधर आ गया लॉग एट एक्स। इसका एलसीएम लो या मत लो, या ऐसे ही छोड़ दो, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ से जो सेवन अपॉन एट है इनसे सबको मल्टीप्लाई कर दो तो ऊपर आ जाएगा सेवन, नीचे आ जाएगा एट फोर जा थर्टी टू, थर्टी टू टू जा सिक्सटी फोर, इंटू में एक्स प्लस फाइव, फिर रूट के अंदर ये टर्म, ये पूरी रूट के अंदर है, प्लस सेवन से इसको मल्टीप्लाई करेंगे फोर नाइन सेवन, थर्टी टू को एट से करेंगे two fifty six, log eight x plus five upon four plus four x square five x plus six plus में सी। ठीक है, ये हमारा आंसर आ गया और इसी क्वेश्चन के साथ ही एक्सरसाइज भी हमारी फिनिश हो गई है। आई होप आप लोगों को जो प्रॉब्लम हो रही थी 7.7 में अब नहीं होगी, अब आप इसके क्वेश्चन भी अच्छे से कर पाएंगे। आज की इस वीडियो में इतना ही, जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks to all of you.